Hello guys, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. लास्ट लेक्चर के अंदर आपने मैग्नेटोस्ट्रिक्शन और साथ में उसका कन्वर्स पढ़ा, यानी कि वेलरी इफेक्ट के बारे में आपने देखा। और अब हम यहाँ पे आपका डिस्कस करेंगे hard and soft magnetic material. तो ये आपका कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि डायरेक्ट आपका जैसे कन्वेंशनल के अंदर पूछ लिया जाता है what are the type of magnetic materials. तो इसको हम लिखते हैं टाइप्स ऑफ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। ठीक है, मैग्नेटिक मटेरियल के टाइप्स तो आपके आपको पता है पांच आपके होते हैं, diamagnetic, paramagnetic, ferro, anti ferromagnetic और लास्ट में फेरी मैग्नेटिक मटेरियल। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को। ठीक है, तो यहाँ पे आपका दो कॉलम आपका बनाते हैं, एक साइड आपका हार्ड के, के केस में करेंगे और एक साइड आपका सॉफ्ट के केस में करेंगे। तो पहले आपका लिखते हैं यहाँ पे hard magnetic material, hard magnetic material. ठीक है, हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल आपके कौन से होते हैं और इनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं आपकी। साथ में आपका यहाँ पे आपका करेंगे सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल को, यहाँ पे आपका लिखेंगे सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल। ठीक है, दोनों को आपका बारी बारी से देखते हैं, hard and soft magnetic material को। तो बीच में एक लाइन आपका ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ से आपका देखिए सबसे पहला पॉइंट आपका फर्स्ट पॉइंट आपका क्या आएगा हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल के अंदर, और, और कैसे इनको आपका सेपरेट किया जाता है। तो उसके लिए सबसे पहले जो आपने बीएच कर्व वहां पे बनाया था, यानी कि हिस्टेरिसिस कर्व आपने जो बनाया, उसी को हम दोबारा से रीड्रॉ करते हैं। तो हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल के केस में जो आपका हिस्टेरिसिस कर्व आपका बनता है वो कुछ इस तरीके से बनेगा भाई, देखो इट इज लाइक दिस. ठीक है, ये आपका बी और यहाँ पे आपका क्या है, दिस इज एच. तो यहाँ पे आपका इस तरीके से ये आपका बी एच कर्व इसमें होता है। So this is your retentivity B R, और ये आपका क्या होता है, दिस इज योर कोएसिविटी। ठीक है, तो ये आपका बी आर और एच सी, यानी कि इसका जो लूप आपका होता है, बी एच जो लूप है आपका वो बहुत ही ज्यादा होता है आपका, वाइडर बी एच लूप होता है आपका। और यहाँ पे आपका क्या रहेगा, सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल के केस में इसका अगर हम बी एच कर्व आपका बनाएं तो इसका बी एच कर्व कुछ ऐसा आता है, देखो now this is B and this is H. तो यहां से आपका ऐसे, ठीक है, इस तरीके से आपका बी एच कर्व आपका आएगा। यानी कि हम इसको कह सकते हैं it is nearly equal to like this. ये आपका किसकी तरह है, ये आपका कुछ ऐसा है, it is like this, this is B and this is H. तो यहां से इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, इट इज लाइक दिस, थोड़ा सा चौड़ा आपका हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, इस तरीके से। So this is your B H curve, ये आपका क्या हो जाएगा, this is your B H curve. ठीक है, तो ये आपका होता है। तो यहां से आपका डिफरेंस आपको पता चला कि यहाँ पे पहला जो डिफरेंस है आपका वो आपका क्या है, यहाँ पे आपका जो है वाइडर बी एच लूप आपका होता है। बी एच लूप आपका क्या होता है यहाँ पे, वाइडर आपका होता है। और यहाँ पे इसके केस में आपका जो लूप रहेगा it is narrow B H loop, ठीक है। ये जो लूप है आपका ये बहुत ही पतला होता है, इसको हम बोलते हैं नैरो बी एच लूप, ठीक है। This is wider B H loop और ये आपका क्या है, नैरो बी एच लूप है, यानी कि ऑलमोस्ट ये आपका किसकी तरह, लीनियर की तरह है आपका, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट डिफरेंस हुआ। दूसरा डिफरेंस इसके अंदर आपका क्या कह सकते हैं, सेकंड डिफरेंस आप देख रहे हो भाई यहाँ पे, यहाँ पे जो बी आर की वैल्यू है वो आपकी इतनी है और कोरेसिविटी आपकी कितनी है, इतनी है। तो इसका मतलब बी आर और साथ में जो कोरेसिविटी की वैल्यू है Soft Magnetic Material केस में वो कम रहती है, और आपका जो Hard Magnetic Material होता है उसके केस में आपकी रिटेंटिविटी या फिर आपका बोले कोरेसिविटी, इन दोनों की जो वैल्यू होती है वो बहुत ही ज्यादा होती है। तो यहां से आपका सेकंड पॉइंट आपका लिखेंगे, retentivity is higher, retentivity is higher, retentivity आपकी क्या है, it is higher, ठीक है। और यहाँ पे नेक्स्ट आपका क्या है, हम लिख सकते हैं coercivity is also higher, is higher, ये भी आपकी क्या रहेगी, हायर रहेगी। सिमिलरली अगर मैं इसके केस की बात करूं तो यहाँ पे हम कह सकते हैं यहाँ पे आपकी जो रिटेंटिविटी है वो आपकी क्या है, लो है, रिटेंटिविटी is low, और साथ में आपका जो कोरेसिविटी है it is also, coercivity is lower, ठीक है। ये आपका हो गया नेक्स्ट पॉइंट। अब इसके बाद में और आपका क्या हो सकता है, यहां से, यहां से हम इसमें देख सकते हैं जो बी एच का जो प्रोडक्ट होगा वो ज्यादा होगा, तो यहां से जो बी एच का प्रोडक्ट है it is also higher, B H product is higher, B H का जो प्रोडक्ट है is higher, ठीक है। और यहां पे जो बी एच का प्रोडक्ट है, B H product is low, यहां पे आपका क्या रहेगा, लोअर आपका रहेगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया, एक तो आपका ग्राफ से आपने देखा, ग्राफ से आपके सारे पॉइंट्स आपको नजर आए, और ग्राफ से हम क्या समझ सकते हैं, देखो, और हम ग्राफ से आपका देख सकते हैं कि यहां पे आपका क्या रहेगा। देखो अगर हम इसको यानी कि इस बीएच कर्व को हम कहां पे यूज करें, आपका डीसी एप्लीकेशंस के अंदर या फिर एसी एप्लीकेशन के अंदर पहले मानते हैं, तो क्या होता है आपका, जब एसी के अंदर आपका अगर हम इस कर्व को यूज करेंगे तो आपका क्या होगा, देखो यहां से आपका जो डोमेन्स आपके होते हैं, डाइपोल्स आपके जो होते हैं, ये आपके एक बार इस साइकिल के अंदर ऐसे जाते हैं और दूसरी साइकिल के अंदर आपके रिवर्स हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो आपके मैग्नेटिक मटेरियल होते हैं इनको हार्ड क्यों बोला जाता है, क्योंकि ये ना तो आसानी से मैग्नेटाइज होते हैं और ना ही आसानी से डीमैग्नेटाइज होते हैं, जबकि जो Soft Magnetic Material होता है ये आसानी से मैग्नेटाइज भी हो जाता है और आसानी से डीमैग्नेटाइज भी हो जाएगा, ठीक है। तो आसानी से अगर आपका मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज दोनों आपके होंगे तो इसका मतलब आपका क्या हुआ कि जब हम यहाँ पे एसी अप्लाई करेंगे तो ये आसानी से आपका क्या हो जाएगा, इस तरफ चला जाएगा डोमेन और आसानी से आपका वापस आ जाएगा, ठीक है। तो Soft Magnetic Material को हम प्रेफर करते हैं कहाँ पे यूज करने के लिए, आपका एसी एप्लीकेशंस के अंदर। और इसको हम कहाँ पे यूज करते हैं, देखो यहाँ पे जैसे मैंने अभी आपको बताया, अगर एक इसको बड़ी मुश्किल से मैग्नेटाइज किया जाता है, ठीक है, तो इसका मतलब आपका क्या हुआ यहाँ पे जो डीमैग्नेटाइजेशन का प्रोसेस है बहुत ही लंबा होता है। इस वजह से इस इतने लंबे प्रोसेस से बचने के लिए और कम एनर्जी आपकी वेस्ट अप हो, उसके लिए हम इसको कहाँ पे यूज करेंगे, डीसी एप्लीकेशंस के अंदर यूज करते हैं। किसको, आपका इस कर्व को। तो यहाँ से हम इसमें लिखेंगे hard magnetic material, hard magnetic material, hard magnetic material आपके क्या होते हैं, hard magnetic material are are difficult to magnetize, are difficult to magnetize and demagnetize. ना तो इनको आसानी से आपका मैग्नेटाइज किया जा सकता है और ना ही इनको आसानी से डीमैग्नेटाइज किया जा सकता है। ठीक है, ये आपका हो गया नेक्स्ट पॉइंट। तो यहां से अब सॉफ्ट के केस में हम लिख सकते हैं भाई, जो Soft Magnetic Material है आपके, soft magnetic materials, materials are easy to magnetize, are easy to magnetize and demagnetize. ये आसानी से आपके मैग्नेटाइज भी हो सकते हैं और आसानी से आपके डीमैग्नेटाइज भी हो जाएंगे। ठीक है, तो ये आपका इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है Soft Magnetic Material और hard magnetic material के बीच में। बाकी तो आपके क्या है, नॉर्मल आपके बीएच प्रकार को लेके हैं, तो ये आपके कुछ पॉइंट हो गए वन टू थ्री फोर फाइव। ठीक है, पांच पांच पॉइंट आपके दोनों के हो गए हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट आपका इसके अंदर आपका क्या आएगा, देखो नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या होगा, यहां से हम लिख सकते हैं as it is hard to magnetize so it is used in DC applications. As it is, as it is hard to magnetize, क्योंकि ये आ, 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 मुश्किल से मैग्नेटाइज होता है, as it is hard to magnetize it is used in, it is used in DC application. इसको कहां पे यूज किया जाता है, डीसी एप्लीकेशंस के अंदर। और इसको कहां पे यूज किया जाएगा, आ, यहां पे आपका लिखेंगे as it will easy to magnetize, it will easy to magnetize. ठीक है, it is prefer to use in, it is prefer to use, to use in AC application. इसको कहां पे यूज किया जा सकता है, एसी एप्लीकेशंस के अंदर आपका यूज किया जा सकता है। यानी कि हम बोलें जैसे ट्रांसफार्मर आपका होगा या फिर आपकी इंडक्शन मोटर होगी, तो वहां पे आपका यूज कर सकते हैं इसको। और अगर हम बात करें भाई आपका डीसी मशीन्स के केस में, या फिर आपका बोलें जैसे जो परमानेंट मैग्नेट होता है पीएमएमसी टाइप के, तो वहां पे आपका यूज कर सकते हैं किसको, hard magnetic material को। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट अब पीएमएमसी से आपका याद आया कि यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे आपका क्या होता है, this is hard magnetic material, और यहाँ पे इसकी रिटेंटिविटी बहुत ज्यादा होती है, as retentivity is large so it is used for making permanent magnets. ठीक है, तो यहां से नेक्स्ट पॉइंट आपका लिखेंगे, इसको हटा देते हैं यहां से। आ, तो यहां से आपका नेक्स्ट जो पॉइंट आपका लिखेंगे, it is, it is used in permanent magnets. ठीक है, तो यहां से आपका लिखेंगे it is used, for permanent magnets. किसके लिए आपका यूज किया जाता है? परमानेंट मैग्नेट्स के लिए इसको यूज किया जाता है। क्यों यूज किया जाता है? As its retentivity is, as its retentivity is large, क्योंकि इसकी रिटेंटिविटी क्या होती है? हाई होती है। As its retentivity is high. तो यहां से इसको हम लिखेंगे next point, as its retentivity is low, क्योंकि Soft Magnetic Material की रिटेंटिविटी बहुत ही कम है, तो इस वजह से इसको परमानेंट मैग्नेट के में यूज नहीं किया जा सकता। तो यहां से इसको लिखेंगे as its retentivity is low, as its retentivity is low, low, ठीक है, it is not used, it is not used for permanent magnet, इसको यूज नहीं किया जा सकता, used for permanent magnets, it is not used for permanent magnets, ठीक है। तो ये आपका एक और डिफरेंस हुआ। तो टोटल आपके कितना डिफरेंस हो गए? पांच आपने पहले लिखे, दो आपके और आ गए हैं, ठीक है। और इसके अलावा हम कह सकते हैं कि इसके केस में, hard magnetic material के केस में जो आपकी, आ, ससेप्टिबिलिटी और मैग्नेटिक परमेबिलिटी होती है वो आपकी कम रहती है, इसके केस में आपकी ज्यादा रहती है। तो यहां से हम इसमें लिखेंगे hard magnetic material के केस में स-, अ, कई, अ, यानी कि मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी और म्यू आर की जो वैल्यू है ये आपकी क्या रहेगी, यहाँ पे लो आपकी रहेगी। और सॉफ्ट के केस में आपका क्या कहेंगे, जो जाइएम और म्यू आर की जो वैल्यू है ये आपकी क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी, is higher, ठीक है। तो एक डिफरेंस आपको ये और पता चला। तो टोटल डिफरेंस आपके हो गए आठ, ठीक है। इसके अलावा आपके बाकी की जो डिफरेंस है वो हम एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। तो अब हम इसकी देखते हैं एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स, ठीक है। नेक्स्ट डिफरेंस आप एग्जांपल से बता सकते हो। तो इसका जो डिफरेंस आएगा, सबसे पहला जो है आपका है, ए, अ, इसको बोलते हैं कोबाल्ट स्टील। यहाँ पे आपका यूज होगा कोबाल्ट स्टील, ठीक है। ये आपका कहाँ पे यूज होता है cobalt steel? It is used in permanent magnet for compass needle, ठीक है। It is used, it is used in permanent magnets, या परमानेंट मैग्नेट की तरह काम होता है। यूज्ड एज परमानेंट मैग्नेट भी कर सकते हो, used in permanent magnet for compass magnet, for compass needle. ये किसके लिए आपका यूज होता है? कंपास नीडल के लिए, ठीक है। ये आपका कंपास नीडल के लिए यूज होता है। सेकंड अगर आप इसमें देखें तो आप इसको लिख सकते हो टंगस्टन स्टील, टंगस्टन स्टील, ठीक है। ये आपका कहाँ पे यूज होता है? It is used in DC machines, ये आपका यूज किया जाता है। ये भी परमानेंट मैग्नेट की तरह यूज किया जाता है, क्योंकि डीसी मशीन का मतलब आपका क्या हो गया, डीसी वहां पे आपका तब यूज करते हैं जब hard magnetic material यानी मैग्नेट के लिए। तो यहाँ पे परमानेंट मैग्नेट जब आपकी बनानी होती है तब हम टंगस्टन स्टील आपका यूज करते हैं। कहाँ पे? Used in, it is used in DC machines, ठीक है। ये आपका डीसी मशीन्स के अंदर आपका यूज होता है। फिर और आपका क्या एग्जांपल होगा, थर्ड आपका जो एग्जांपल आएगा that is alnico. Alnico का मतलब आपका हो गया एल्युमिनियम निकल कोबाल्ट अलॉय, ठीक है। एल्युमिनियम निकल और कोबाल्ट का आपका अलॉय है और ये भी परमानेंट मैग्नेट की तरह का यूज होता है। कहां पे? पीएमएमसी के अंदर। तो used as permanent magnet, used as permanent magnet For PMMC. PMMC का मतलब यही हुआ परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल, यानी कि मेजरमेंट के अंदर जब आपका परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल आपकी होगी तो वहां पे आपका क्या यूज होता है, एल्निको आपका यूज होता है, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका होता है नेक्स्ट आपका इसमें लिख सकते हैं हम सोमेरियम कोबाल्ट, सोमेरियम कोबाल्ट, ठीक है। आ, इसका फॉर्मूला होता है S M C O cobalt five, ठीक है। और फिर उसके बाद में आपका नेक्स्ट आपका होता है barium ferrite, barium ferrite, barium ferrite, ठीक है। इसका जो फॉर्मूला होता है that is B A O six F E two O three, ठीक है। और एक आपका होता है सिक्स आपका वेक्टोलाइट, सिक्स इज वेक्टोलाइट, ठीक है। ये आपके कुछ एलिमेंट्स हैं जिसके जो आपके किसके एग्जांपल होते हैं, hardmagneticmaterial के, या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि इनसे आपका क्या बनाया जाता है, परमानेंट मैग्नेट आपकी बनाई जा सकती है, ठीक है। तो ये था आपका किसका एग्जांपल, hardmagneticmaterials के एग्जांपल। और आपका याद आएंगे तो मैं आपको बता, बता, बताता रहूंगा इसमें। और फिर अब हम इसमें देखते हैं आपका Soft Magnetic Material के एग्जाम्पल। सबसे पहला यहाँ पे आपका आएगा, सबसे पहले जैसे आपने यहाँ पे लिखा है, पहला आपका क्या है, कोबाल्ट स्टील। तो यहाँ पे हम इसमें लिखते हैं हाइपरनिक, हाइपरनिक, ठीक है, हाइपरनिक। इसके अंदर आपका क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है आपका। देखो यहाँ से 50% आपका होता है इसके अंदर निकल, और 50% आपका क्या होता है यहाँ पे आयरन आपका होता है, ठीक है। 50% निकल आपका यूज होता है और 50% आपका क्या यूज होता है, आयरन आपका यूज होता है। मोस्टली हम Soft Magnetic Material को सीधा सीधा करके बता देते हैं कि यहाँ पे आपका क्या है, in this case nickel ferrous alloy is called soft magnetic material, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे निकल की परसेंटेज बहुत कुछ डिसाइड करती है। तो देखो पहले वाले केस में आपका क्या, हाइपर निक के केस में आपका है 50% निकल है और 50% आपका क्या है, आयरन है यहाँ पे, ठीक है। सेकंड आपका यहाँ पे आपका होता है मम मेटल, ठीक है, मम मेटल, ठीक है। ये आपका क्या होता है, इसके अंदर आपका होता है 77% निकल, यहाँ पे आपका क्या होता है 77% निकल आपका होता है, और 14% आपका रहेगा यहाँ पे आयरन, 14% आपका आयरन रहेगा, 5% आपका रहता है इसमें कॉपर, और जो 4% आपका है यानी कि कितना हो गया आपका ये 19, और ये 4% आपका बचा, तो यहाँ से 4% इसके अंदर आपका मोलिब्डेनम आपका रहता है, ठीक है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है मम मेटल, ठीक है। और यहाँ पे नेक्स्ट आपका क्या आएगा, 78, 78 पर अलॉय, ठीक है, ये आपका होता है। इसके अंदर आपका क्या होता है, जैसे 78 इसका नाम है, तो मम मेटल के अंदर यहाँ पे पहले 50% फिर 77%, तो यहाँ पे 78% आपका क्या रहेगा, निकल आपका रहेगा, और 14% आपका क्या रहेगा यहाँ पे आयरन आपका। बाकी के आपके एलिमेंट आपके अलग-अलग आप इसमें आ जाते हैं अलॉय के अंदर। नेक्स्ट आपका इसके अंदर है आपका, आ, सुपर अलॉय, सुपर अलॉय, ठीक है। इसके अंदर आपका कैसे रहेगा, जैसे इसकी परसेंटेज आपकी बढ़ती जाएगी, यहाँ पे आपका 79% आपका क्या आ जाएगा, निकल आपका आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो है आपका वो होती है इसकी फ्लक्स डेंसिटी। तो यहाँ से हम नोट करके लिख सकते हैं These elements, these elements या फिर these metals provide, these alloys provide, ये आपके अलॉयज क्या प्रोवाइड करते हैं, very low value of flux density, very low value of flux density, very low value of flux density. और कितनी वैल्यू होती है इसकी, जो रेंज आपकी होती है that is 0.7 tesla to 1.3 tesla, ठीक है, ये आपका होता है। और ये आपका कहाँ पे यूज किए जाते हैं, जैसे मम मेटल है आपका, it is used in core of, core of C T and P T, ठीक है। और साथ में आपका मैग्नेटिक शील्डिंग के लिए, जो हम मैग्नेटिक शील्डिंग आपका पढ़ेंगे मेजरमेंट के अंदर, वहां पे भी ये यूज किया जाता है। इसको आपका बोलते हैं वहां पे, आ, निकल फेरस अलॉय, ठीक है। इसके बाद में और आपका क्या होता है, nickel up to 33%, nickel up to three thirty three percent, ठीक है, ये आपका यूज होता है, आ, और इसको यूज किया जाता है आपका, आ, जहां पे, आ, very high frequency range, very high frequency application, जहां पे फ्रीक्वेंसी आपकी ज्यादा रहती है, वेरी हाई फ्रीक्वेंसी एप्लीकेशंस के अंदर आपका 33% निकल को यूज किया जाता है। For example wide band transformer, जैसे आपका होता है वाइड बैंड ट्रांसफॉर्मर, ठीक है। और आपका यहाँ पे, अ, और कहाँ पे यूज किया जाएगा इसको, आ, आ, कुछ रिलेज के अंदर भी आपका यूज किया जाता है, तो इसको हम लिख सकते हैं हाई स्पीड रिले के अंदर, हाई स्पीड रिले के अंदर, ठीक है। It is used, it is used in high speed relay. और आपका क्या होता है, और एक आपका होता है 49 पर मेंडर, ठीक है। इसके अंदर आपका क्या होता है, 49% आपका कोबाल्ट रहेगा, 49% ही आपका आयरन रहेगा और 2% आपका वेनेडियम रहेगा, वेनेडियम, ठीक है। इस ये आपके होते हैं कुछ इंपॉर्टेंट आपके, ठीक है, जो मैंने अभी आपको बताया है। और इसको जो यूज किया जाता है, जैसे 49, अ, परमेंडियर है आपका, तो इसको जो यूज किया जाता है, इसको यूज किया जाता है जहां पे हाई फ्लक्स डेंसिटी चाहिए, where high flux density is required, जहां पे हाई फ्लक्स डेंसिटी चाहिए। इसकी जो फ्लक्स डेंसिटी होती है 2.3 टेस्ला के आसपास रहेगी। और मोस्टली आपका, आ, वहां पे यूज किया जाता है जहां पे आपका जो बी एच कर्व के अंदर है लीनियर रीजन जहां पे ज्यादा चाहिए, where more linear region is required, more linear region is required, जहां पे ज्यादा लीनियर रीजन आपका चाहिए होता है वहां पे इसको यूज करते हैं। जैसे इसका एग्जांपल आपका क्या आएगा, इसके जो एग्जांपल हैं जहां पे यूज होता है that is servo motor, एक तो आपका सर्वो मोटर्स के अंदर और आपका दूसरा आपका कहाँ पे लाउड स्पीकर्स के अंदर, ठीक है, लाउड स्पीकर्स के अंदर। तो इसकी जो एग्जांपल है ये भी आपकी इंपॉर्टेंट है कि किसका यूज आपका कहाँ पे होता है, ये यूज से भी आपका सीधा पूछ लिया जाता है या फिर इस तरीके से आपका पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो ये थे आपके कुछ एग्जाम्पल। इसके बाद में अगर आपका hard magnetic material और ज्यादा अगर आपको चाहिए तो इसके अंदर अगर आपको पॉइंट बनाने ही हैं तो पॉइंट हम ये भी बना सकते हैं कि hard magnetic material के अंदर आपका क्या होता है, मोर हिस्टेरिसिस लॉस, हिस्टेरिसिस लॉस आपके क्या रहेंगे, ज्यादा रहेंगे। क्यों? Because wider B H curve, क्योंकि बी एच कर्व आपका क्या है यहाँ पे वाइडर है आपका, और कर्व आपका क्या होता है, यानी कि आपने देखा हिस्टेरिसिस लॉस आपके क्या होते हैं, directly proportional to area of loop.
ठीक है। तो इस रीजन से भी आप इसको बता सकते हो कि इसके अंदर जो आपका हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल होता है, इसके अंदर आपके जो हिस्टेरिसिस लॉस हैं वो आपके क्या रहते हैं, ज़्यादा रहते हैं as compare to soft magnetic material. तो यहाँ पे Soft Magnetic Material के अंदर हम एक पॉइंट और आपका ऐड कर सकते हैं जो आपने पहले लिखा है उसी के अंदर आपका, कि यहाँ पे जो हिस्टेरिसिस लॉस है, hysteresis loss is directly proportional to area of loop, ठीक है। और इस वजह से आपके क्या रहेंगे, so low value of hysteresis loss, यहाँ पे आपके क्या है, low value of hysteresis loss, ठीक है। इस तरीके से आपके पॉइंट्स आप बढ़ा भी सकते हो। अब देखो हार्ड और Soft Magnetic Material आपका इसमें, अ, डिफरेंस तो आपको मैंने बताया एग्जांपल से आपका। अब हार्ड और सॉफ्ट को हम कुछ इस तरीके से भी समझ सकते हैं, फिजिकली कैसे समझेंगे वो अब इंपॉर्टेंट है। तो देखो आपने, आ, ग्लास देखा होगा, कांच, कांच का ग्लास होता है, उसमें एक तो बोतल होती है, बोतल मतलब जैसे बियर वगैरह की जो बोतल होती है, एक तो वो बोतल होती है और एक ग्लास आपकी कार का भी ग्लास होता है, ठीक है। तो देखो जब आपकी बोतल जब टूटती है, बोतल, बोतल जब आपकी टूटती है तब वो आपका क्या करती है, अगर वो कहीं पे भी आपका स्किन पे टच कर जाए तो वो उसको काट देती है। बट जो आपका गाड़ी का सामने वाला मिरर होता है जब वो टूटता है और वो लग जाए किसी को तो वो आपका चोट ज़्यादा नहीं देता है। उस, इन दोनों का रीज़न क्या है कि, आ, जो आपका, आ, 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 बोतल है जो आपकी, उसके अंदर आपका क्या होता है, वो पूरा का पूरा हार्ड होता है, ठीक है। और जो आपका गाड़ी का ग्लास होता है उसके बीच में आपका क्या होता है, ट्रांसपेरेंट टाइप का होता है, और बाहर से आपका क्या हो जाता है, वो बा-, बाहर से उसको, आ, मतलब ठंडा करके और उसको हार्ड बनाया जाता है, जबकि अंदर से वो क्या रहता है, लिक्विड फॉर्म में रहता है। उसके अंदर जो ग्लास होता है that is in the form of liquid, ठीक है। तो, आ, यानी कि इनकी जो प्रिपरेशन होती है वो भी कुछ इसी तरीके से होती है कि यहाँ पे हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल जो आपका रहेगा इसके अंदर आपका जो मैकेनिकल स्ट्रेस है, जो मैकेनिकल स्ट्रेस है यानी कि अंदर इंटरनल जो स्ट्रेस होता है वो आपका सॉफ्ट के कंपैरिजन में आपका क्या होता है, ज्यादा होता है, जिस वजह से ये हार्ड मैग्नेटिज्म आपका एक्वायर करता है। और यहाँ पे आपका क्या होगा, इसके केस में आपका क्या होता है, यहाँ पे आपका, आ, Soft Magnetic Material के केस में आपका जो, आ, इंटरनल स्ट्रेस है उसको हम कुछ हद तक रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से समझिए, जैसे मान लीजिए आपने क्या किया, आ, आपने, आ, एक आयरन का पीस लिया और उसको उसके मेल्टिंग पॉइंट तक आपने उबला, आ, मतलब उबाल दिया, ठीक है। यानी कि किसी कहीं पे आपने भट्टी वगैरह में उसको जला दिया और उ-, उसका बॉइलिंग पॉइंट आपका अचीव हो गया। बॉइलिंग पॉइंट अचीव होने के बाद में, यानी मेल्टिंग पॉइंट अचीव होने के बाद में उसकी जो शेप है, जैसे मान लीजिए ये है आपका, इसको आपने पिघलाना शुरू किया और ये मान लीजिए कहीं 1000 डिग्री पे जाके और ये बिल्कुल म-, म-, मोल्टन फॉर्म में आ गया है। अब उस मोल्टन फॉर्म को आपने क्या किया, उस मोल्टन फॉर्म को आपने कलेक्ट किया और एज it is उसको आपने बर्फ के पानी के अंदर डाल दिया। तो होगा क्या, वो बाहर से तो आपका ठंडा हो जाएगा लेकिन अंदर से वो गर्म रहेगा, ठीक है। अंदर से क्या रहेगा, वो गर्म रहेगा, ठीक है। तो इस टाइप का कुछ मटेरियल आपका यूज होता है कहां पे, इसके केस में, जहां पे बाहर से प्रॉपर्टी अलग है, इंटरनल प्रॉपर्टी आपकी कुछ अलग है। और जो Soft Magnetic Material आपका होता है इसके अंदर क्या होता है, जैसे जो आपका मोल्टन मेटल था उसको आपने रख दिया और नेचुरली जब वो ठंडा हो गया तब हमने उसको क्या किया, यूज करना स्टार्ट किया। तो कुछ इस तरीके का इन दोनों में क्या रहता है, डिफरेंस होता है हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल में और Soft Magnetic Material के केस में, ठीक है। तो ये था आपका हार्ड और Soft Magnetic Material का। आ, इस लेक्चर के अंदर आपका इतना ही डिस्कस करेंगे, हार्ड और Soft Magnetic Material. अब नेक्स्ट जो आपका लेक्चर आएगा उसके अंदर हम इसमें एक और प्रॉपर्टी आपका डिस्कस करेंगे, क्योंकि हम हिस्टेरिसिस लॉस को अच्छे से पढ़ चुके हैं। अब हम नेक्स्ट आपका लॉस पढ़ेंगे जो आपकी मशीन्स के अंदर काम आएगा, that is eddy current loss.